Deputy CM Mukesh Agnihotri की पत्नी प्रोफेसर सिम्मी अग्निहोत्री को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए शनिवार को Gondpur Jaichand में श्रद्धांजलि एवं प्रार्थना सभा का आयोजन किया गया। प्रार्थना सभा में मुकेश की बेटी आस्था अग्निहोत्री ने जब मंच पर आकर अपनी मां को श्रद्धांजलि स्वरूप संबोधन शुरू किया तो पंडाल में मौजूद सैकड़ों की संख्या में महिलाएं रो पड़ी। इस दौरान सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू व राज्यसभा के लिए कांग्रेस के उम्मीदवार अभिषेक मनु सिंघवी भी मौजूद थे।
मेरे जीवन की परिभाषा मेरी मम्मा थी। मेरी मम्मा सिर्फ मेरी माँ नहीं थी, अपितु मेरी सबसे अच्छी सहेली, मेरी बड़ी बहन और कभी कभी तो मेरी नटखट जिद्दी छोटी बेटी होती। मैं मम्मा की पूंछ बनकर उनके आगे पीछे घूमती रहती। मेरी मम्मा सब कुछ थी। मैं जीवन में जो कुछ कर पाई मेरी मम्मा की सोच उसके पीछे थी। कहते हैं भाग्य ऊपर वाला लिखता है, पर इन 29 सालों में मेरी मम्मा ने मेरी जीवन गाथा लिखी। मुझे क्या खाना है, क्या पहनना है, किससे मिलना है, क्या पढ़ना है, जीवन में क्या करना है, ये सब वो तय करती आई। अगर आज मैंने PhD की या मुझे शिक्षा के बेहतरीन अवसर जीवन में मिले, उसके पीछे मेरी माँ का संकल्प था, उनकी सोच थी। मेरी मम्मा उस मोरनी की तरह थी जो अपने पंखों के नीचे सबको समा लेती है। तिनका तिनका जोड़कर हमारे घर को बनाने वाली, घर को संवारने वाली मेरी मम्मा मेरे पिता के राजनीतिक सफर में एक निर्णायक भूमिका निभाती रही। वो हमेशा कहती थी, जब तक मैं जिंदा हूँ आप चुनाव हार ही नहीं सकते। अगर मेरे पिता, अगर हमारे परिवार को समाज में एक रुतबा मिला है, उसमें मेरी माँ का त्याग, मेरी माँ का समर्पण का बहुत बड़ा योगदान है। मेरी मम्मा करुणा और प्रेम से संपूर्ण एक सागर थी। वो करिश्माई सौंदर्य, कर्तव्य।